CTET की बात है जो अभी आपका रिजल्ट आया था और सर्टिफिकेट्स आपको जल्दी देखने को मिल जाएंगे, उस पर भी बात करेंगे। और नेक्स्ट CTET जो है 2023 का, वो दो बार होगा, एक बार होगा और कब होगा एग्जाम। july को लेकर के बहुत सारी जो आशंकाएं वो लगाई जा रही हैं या कहा जा रहा है कि यार होप्स हैं कि july में एग्जाम होगा और December में फिर से होगा, तो इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पिछले सात आठ सालों की, 2016 से और आज 23 तक, तो सिर्फ 2019 में ऐसा हुआ है जब दो एग्जाम ये लोग ले पाए हैं। हालांकि CTET साल में दो बार ही होने वाला एग्जाम था, पहले फरवरी और उसमें सितंबर में ये लोग लेते थे, फिर उसके बाद वो चीज़ july और December हो गई। और अभी जो स्थिति है 2019 में ही जस्ट july और December में दो बार पेपर हुआ है। उसके अलावा 2016 के बाद से अब तक दो बार पेपर साल में ये लोग करा नहीं पाए हैं। बीच में कोरोना आ गया 2020 में, तब हम कह सकते हैं कि एक बार डिस्टर्ब हुआ तो एक एक बार ही हो पाया। 2018 में भी एक ही पेपर हुआ क्योंकि दो साल तक इन्होंने CTET निकाला ही नहीं। तो अभी जो स्थिति है वो ये है कि साल में दो बार पेपर कायदे में होना चाहिए अगर कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है तो। तो let's see. फिर 2021 वाले एग्जाम के टाइम पर पहली बार पेपर ऑनलाइन हुआ तो वो भी एक रीजन रहा कि दो बार ना करा पाए हूँ क्योंकि उसका तो रिजल्ट वगैरह ही आने में बहुत समय लगा। तो अभी पूरी होप्स हैं, जो भी लोग हमारे भी लर्नर्स अगर वेबसाइट पे भी कॉल कर रहे हैं या डिपार्टमेंट से भी पता करने जा रहे हैं, तो यही एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स है कि पेपर आपका होगा july में। तो let's see के कैसे कैसे फिर तैयारी करनी है और किन चीज़ों का ध्यान रखें। तो नेक्स्ट एग्जाम हम मान रहे हैं कि भाई july और December दोनों में होगा, और अगर july में होगा तो नोटिफिकेशन पहले आता था छह महीने पहले, अभी नोटिफिकेशन दो महीने पहले भी दे देते हैं ये लोग। तो आपको अप्रैल में नहीं तो मई तक भी नोटिफिकेशन आ सकता है क्योंकि दो से तीन महीने पहले यह बताया जाता है जब से ऑनलाइन एग्जाम हुआ है, ठीक। और December में भी होगा तो उसके भी दो महीने पहले अक्टूबर तक मान लीजिए आप, या फिर सितंबर तक नोटिफिकेशन उसका देखने को मिलेगा। तो पहले तो july पे ही फोकस है, ठीक, कि हमें नेक्स्ट मंथ तो अप्रैल में ही आपके जो सर्टिफिकेट्स हैं फाइनल वो मिल जाएंगे डिजी लॉकर पे, अगर क्योंकि एग्जाम अगर नेक्स्ट कंडक्ट करेंगे उससे पहले सर्टिफिकेट्स देंगे। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि आपका एग्जाम july में है अभी। और सिलेबस चेंज की बात रही तो ऑनलाइन एग्जाम में वैसे ही इन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है सिलेबस सेम रहने के बावजूद भी, लेकिन ये बहुत सालों से बात चल रही है पिछले एटलीस्ट दो सालों से कि एनटीए ले ले ये एग्जाम, है ना, जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, और अभी सीबीएसई ही ले रहा है। ऐसा हुआ नहीं है अभी तक कि एनटीए ले रहा हो एग्जाम। तो ये बात तो बहुत पहले से तय है कि जब जब सीबीएसई एग्जाम ले रहा है तो सिलेबस अभी तक चेंज नहीं हुआ क्योंकि सीबीएसई अभी कंडक्ट करा रहा है एग्जाम। एनटीए अगर एग्जाम कंडक्ट कराएगा तो सिलेबस चेंज होने की पूरी पूरी संभावना है। तो अभी हमें ये नहीं पता कि एनटीए एग्जाम लेगा या एज it is CBSE ही लेगा। अगर एनटीए लेता है एग्जाम तो सिलेबस चेंज होगा, और अगर सीबीएसई लेता है तो सिलेबस चेंज नहीं होने की ही संभावना है। तो अभी तो हम जो सिलेबस है करंट उसी के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे क्योंकि पेडागॉजी या जो मेजर चीजें हैं वो नहीं बदलती हैं सिलेबस चेंज होने के बावजूद भी, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक सी बात हुई, ये अभी देखना बाकी है, अप्रैल मई में पता लग जाएगा कि एनटीए लेगा कि सीबीएसई लेगा। अभी क्या करें, एक क्वेश्चन ये आता है हमारे सामने, तो अभी क्या पढ़ें, तो अभी आप एक तो देख लीजिए इंटरव्यूज, है ना, इंटरव्यूज आप देख लीजिए जिन भी टॉपर्स का 143, 141, अभी भी इस बार भी दो लर्नर्स हैं जिनके 140 स्कोर हैं। अभी इंटरव्यू हो गया है तो एडिटिंग में वो प्रोसेसिंग में है, तो एक नए इंटरव्यूज भी आपको कुछ मिल जाएंगे, प्रीवियस इंटरव्यूज भी आपको CTET के मिल जाएंगे। तो वहां से आपको आइडिया लग जाएगा कि वो लोग ने किस तरह से तैयारी की अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं। एग्जाम एकदम कूल सा एग्जाम है, ईजी एग्जाम है, बट सही तरीके से पढ़ना जरूरी है, नहीं तो वही जो 70% लोग फेल होते हैं वही स्थिति फिर बनती है, क्योंकि इसको हल्के में लेके छोड़ा नहीं जा सकता, पढ़ना पड़ेगा। तो एक तो आप इंटरव्यू देख लीजिए, Let's LEARN पर ही आपको मिल जाएंगे कई सारे इंटरव्यूज, जो भी टॉपर्स हैं या जो भी जिनका बेसिकली इसमें टॉपर कहना तो सही नहीं होगा, जो भी हाई स्कोरर्स हैं तो वो उन्हों-, उन्होंने कैसे तैयारी की, और ये एक बार आप देख लेंगे, ठीक। फिर आता है ये इंटरव्यूज होते ही इसलिए हैं कि जो आगे आने वाले लोग हैं उनकी तैयारी में हेल्प मिल सके उन लोगों से जो ऑलरेडी उस चीज़ को एक्सपीरियंस कर चुके हैं। इस पे भी बहुत लोग आजकल नेगेटिव लाइट डालने लगे हैं, वो अपनी जेलेसी और अपने फ्रस्ट्रेशन के कारण। अदरवाइज जो आपको Let's LEARN पे इंटरव्यूज मिलते हैं, जो भी लर्नर वहां कहना चाहते हैं वो सारी चीजें एज इट इज मिलती हैं आपको, ठीक। फिर बात आती है मैराथन्स की। मैराथन सेशंस इस बार भी हुए हैं, वो सारे मैराथन सेशन आप देख लीजिए, अलग-अलग सब्जेक्ट के 5 सब्जेक्ट हैं, आपको मैराथन सेशन मिल जाएंगे। सीडीपी के 3 मैराथन मिल जाएंगे और एक मैराथन सेशन है जो आ, थोड़ा सा पुराना है लेकिन सिलेबस अभी भी वही है, 4 घंटे का। और ये पहला वीडियो है पूरे यूट्यूब पर या ऑनलाइन एजुकेशन में जिसमें 1 करोड़ लोग जिसको देख चुके हैं, है ना। 1 करोड़ मतलब 10 मिलियन लोग इसको देख चुके हैं। टीचिंग एग्जाम्स में ऐसा कभी नहीं हुआ पहले, पेडागॉजी में ऐसा कभी नहीं हुआ पहले कि कोई वीडियो 1 करोड़ तक गया हो। इसी तरह से जैसे Let's LEARN अपने आप में, मतलब आप लोगों का इतना प्यार रहा है कि 3 मिलियन 2 मिलियन होते हैं टीचिंग एग्जाम्स में, वो उतने लर्नर्स किसी ने भी नहीं देखे थे, हमने भी नहीं देखे थे, बट आप लोगों का इतना अच्छा रिस्पॉन्स रहा, तो उसको आप देखिए। और आप सभी का धन्यवाद, आप लोगों ने जो इतना प्यार और सपोर्ट दिया है, <clears throat> कंट्रीब्यूट करने का मन भी करता है उस चीज़ को देखते हुए। इस बार फ्री नोट्स आपको मैंने दिए थे पांचों सब्जेक्ट के, एकदम फ्री क्वालिटी नोट्स हैं, वो आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, जो आपका मन करे वो कर सकते हैं। आपको पता लगेगा कि बहुत क्वालिटी नोट्स हैं और संक्षिप्त हैं। नोट्स का मतलब भी होता है कि टू द पॉइंट हो और कंसाइज हो, प्रिसाइज हो बहुत ही। तो ये फ्री नोट्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ये डाउनलोड कर लेना है, प्रिंट निकालना है और पढ़ लेने हैं। बहुत 40-40 पेज, 50-50 पेज के नोट्स हैं, 10-10 20-20 पेज के भी नोट्स हैं जो हिंदी और इंग्लिश जैसे सब्जेक्ट में, क्योंकि वहां पेडागॉजी कम सिलेबस होता है। इसके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ कौन से ऑनलाइन वाले, ऑफलाइन नहीं करने, और इसकी मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है चैनल पे जो आप पढ़ सकते हैं। तो ये 2-3 काम इतने करना शुरू कर दीजिए। जो लोग फर्स्ट ईयर में हैं अपने, वो भी एग्जाम अब दे सकते हैं। फर्स्ट ईयर छोड़िए, अगर आपने जस्ट एडमिशन ले लिया है बीएड में, डीएलएड में, बीटीसी में, देश भर से आप ये एग्जाम दे, दे सकते हैं और लगभग सभी स्टेट्स में इसकी मान्यता होती है, एक आध स्टेट को छोड़ दें तो, ठीक है ना। अरुण कुमार यादव, तो फर्स्ट ईयर या फर्स्ट डे में भी हैं आप अपने बीएड के, तब भी आप अपीयरिंग में ये फिल कर पाएंगे CTET, तो उसके लिए आपको टेंशन लेनी नहीं है। फिर दूसरी बात, आपको जिंदगी में एक बार ये एग्जाम क्लियर करना है अब, क्योंकि इन्होंने वैलिडिटी को लाइफ टाइम कर दिया, तो आपको एक बार अच्छे से पढ़ लेना है और ये एग्जाम आपका बेस का काम करेगा। आगे कोई भी एग्जाम आप देने जाएंगे, क्योंकि सारे सब्जेक्ट की पेडागॉजी डी प्लस में भी पूछ लेगा, ये जो बेस है ये आपके लिए एक तरह से, और इंटरेस्टिंग सा सिलेबस है। ईवीएस हुआ आपका, तो फर्स्ट टू फिफ्थ की एनसीईआरटी पढ़नी है, उसमें भी मैंने समरी पूरी नोट्स में दी हुई है, ठीक है ना, वीडियोज में भी चैप्टर वाइज कराया हुआ है, तो ये काम करना।